22वीं प्रतिज्ञा में परम पूज्य बोधिसत्व बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर जी ने कहा है कि मैं आज से अपने जीवन को बौद्ध धर्म के शिक्षाओं के अनुसार ही चलाऊंगा, मैं उनका पालन करूंगा। तो आपने देखा ये शुरू से पहली प्रतिज्ञा से लेकर और 22वीं प्रतिज्ञा तक जो भी बाबा साहब ने बताया है, अपनी 22 प्रतिज्ञाओं में उन्होंने पुराने हिंदू धर्म को छोड़कर एक नए जीवन की शुरुआत करते हुए बौद्ध धर्म के शिक्षाओं को ग्रहण करते हुए बौद्ध धर्म की दीक्षा ली और वही सब कुछ उन्होंने अपने अनुयायियों को, यानी हम सब के लिए, शोषित पीड़ित समाज के लिए, पूरे बहुजन समाज के लिए, जिसका हजारों साल से तिरस्कार होता रहा, जिसका हजारों साल से शोषण होता रहा, उस शोषण से उसे मुक्ति मिल सके, उस असमानता, भेदभाव, ऊंच नीच के वातावरण से, उस माहौल से उसे मुक्ति मिल सके, वो समानता का जीवन जी सके, उन्नति का जीवन जी सके, उसके लिए जरूरी है कि वो अपने जीवन को भगवान बुद्ध के बताए रास्ते पर चलाए, बौद्ध धर्म की शिक्षाओं को ग्रहण करके बौद्ध धर्म की शिक्षाओं के अनुरूप, उसके अनुसार अपने जीवन का यापन करे, उसको आचरण में, अपने आचरण में शामिल करे। इसीलिए भगवान, इसलिए बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर ने कहा कि मेरी 22वीं प्रतिज्ञा है कि मैं अपने जीवन को बौद्ध धर्म के सिद्धांतों के अनुरूप, बौद्ध धर्म के शिक्षाओं के अनुरूप चलाऊंगा, उसका आचरण करूंगा। तो इस तरह से बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर की 22 प्रतिज्ञाएं हम सबको अपना जीवन बौद्ध धर्म के अनुसार यापन करने के लिए, उसके आचरण करने के लिए उन्होंने दी। और मैं ये मानता हूं कि अगर हम सच्चे अनुयायी हैं बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर के, मैंने पुजारी नहीं कहा, बाबा साहब की पूजा करने की जरूरत नहीं है, बाबा साहब का अनुयायी बनने की जरूरत है। और जिस दिन हम बाबा साहब के सच्चे अनुयायी बन गए, उस दिन निश्चित रूप से हम अपने पुराने धर्म को छोड़कर बौद्ध धर्म की शिक्षा ग्रहण करेंगे, दीक्षा ग्रहण करेंगे और अपने जीवन को बौद्ध धर्म की शिक्षाओं और सिद्धांतों के अनुरूप चलाएंगे, अपने जीवन में, अपने आचरण में उन शिक्षाओं को लाएंगे। बस मेरा यही कहना कि हमें उन शिक्षाओं के अनुरूप ही, बाबा साहब की 22 प्रतिज्ञाओं के अनुरूप अपना जीवन चलाना चाहिए।